Good afternoon everyone, मैं हूं अभिषेक गौरहा और आप सभी का स्वागत है कंपटीशन Community के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर। आज है वेंसडे और आज हमारे लिए है इंटरनेशनल और नेशनल current affairs का सब्जेक्टिव डे। आज के ही वीडियो पर बेस करके हल हम कल यानी कि थर्सडे को एमसीक्यू सीरीज आपके सामने लेकर के आएंगे। शुरू करते हैं आज का सेशन। तो देखते हैं आज हम क्या-क्या पढ़ने वाले हैं आज के हमारे इस सेशन में। सबसे पहले हम देखेंगे हमारे लिए इस हफ्ते यानी कि मई के तीसरे हफ्ते में क्या-क्या चीजें इंपॉर्टेंट रही हैं नेशनल और इंटरनेशनल यानी कि राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय लेवल पर हमारे लिए कौन सी चीजें महत्वपूर्ण रही हैं उनको हम देखेंगे। यहाँ पर है सबसे पहला आपके पास में इंटरनेशनल सोलर अलायंस, दूसरा है आपके पास फॉर्म 17C, तीसरा है Indian cellular and electronics association और चौथा है ईरान। ये वो चार चीजें हैं जो हमारे लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट है। इसके बाद में हम कुछ देखेंगे ऐसे स्थान जो हाल ही में चर्चा का विषय रहे हैं। पहला है आपका सिक्किम, दूसरा है आपका कुलशेखरपट्टिनम तमिलनाडु का, तीसरा है आपका इंडोनेशिया और चौथा हो जाएगा आपका ब्राजील। इसके बाद में हम देखेंगे हमारे लिए कुछ इंपॉर्टेंट या फिर महत्वपूर्ण व्यक्ति होंगे, पर्सनैलिटीज होंगी, उनके बारे में हम देखेंगे। जैसे कि पहली है आपके पास में ज्योति रात्रे, दूसरे हैं संजीव सूरी, फिर तीसरे हैं कामी रीटा शेरपा, उसके बाद में है काम्या कार्तिकेयन, फिर है टेलर स्विफ्ट। ये वो लोग हैं जो हाल फिलहाल में कंटिन्यूअसली क्या रहे हैं, न्यूज में बने रहे हैं। इसके बाद में हम अपनी गाड़ी आगे बढ़ाते हुए देखेंगे हमारे स्पोर्ट्स में हमारे इंडिया का परफॉर्मेंस कैसा रहा। तो वर्ल्ड पैरा एथलेटिक्स आज तक का इंडिया का बेस्ट परफॉर्मेंस हमें देखने मिला है वर्ल्ड पैरा एथलेटिक्स में, जिसके बारे में हम थोड़ी सी चर्चा करेंगे, देखेंगे कितने पदक हमको मिले हैं, कौन-कौन व्यक्ति किस-किस पदक को हासिल किए हैं, ये सारी चीजों को देखेंगे। इसके बाद में हमारे पास सेकंड है world youth weight lifting championship यानी कि युवा विश्व भारोत्तोलन चैंपियनशिप। इसमें हमारी भारत की एक स्टार वेट लिफ्टर ने क्या किया है, वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है और इन, इनका नाम क्या है, प्रीति स्मिता। इनके बारे में थोड़ी सी जानकारी देखेंगे। इसके बाद हम देखेंगे एशियन रिले चैंपियनशिप के बारे में और फिर फाइनली हम देखेंगे थाईलैंड ओपन के बारे में। ठीक है, इसके बाद में कुछ हमारे पास विविध हैं या फिर मिसलेनियस फैक्ट्स हैं जिनको हम थोड़ा सा देखेंगे। इसके बाद में हम देखेंगे विविध या फिर मिसलेनियस हमारे पास में क्या-क्या फैक्ट्स हैं जो राष्ट्रीय अंतरराष्ट्रीय लेवल पर हमारे लिए इंपॉर्टेंट हैं। जैसे कि वर्ल्ड्स एड्स वैक्सीन डे हम देखेंगे, ब्लूमबर्ग्स की जो बिलियनियर्स की इंडेक्स आई है उसको हम देखेंगे। फिर देखेंगे हम एक्टिंग प्रेसिडेंट ऑफ ईरान, क्योंकि हाल ही में ईरान में एक दुखद हेलीकॉप्टर क्रैश में वहां के राष्ट्रपति, वहां के विदेश मंत्री समेत 9 लोगों की दुखद मृत्यु हो गई है, जिसके कारण अब प्रेसिडेंट जो है वहां के एक्टिंग प्रेसिडेंट नियुक्त किया गया है किन्हें, मोहम्मद मोखबर को। तो इसके बारे में थोड़ा सा इंफॉर्मेशन देखेंगे। फिर एक इंडेक्स है जो world travel and tourism index बोला जा रहा है जिसको, ये आपका विश्व यात्रा और पर्यटन सूचकांक है, इसको हम क्या करना है, देखना है। वियतनाम में एक नए प्रेसिडेंट क्या किए गए हैं, चुने गए हैं, उसके बारे में देखना है। और first in first time in India, मतलब भारत में ऐसा कोई तथ्य है जो पहली बार होने जा रहा है, उसके बारे में भी हम थोड़ा सा इंफॉर्मेशन देखेंगे। चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहला हमारे पास में है इंटरनेशनल सोलर अलायंस, है ना। तो ये क्या है, ये क्यों न्यूज में बना हुआ है? ये Spain has become the 99th member country to assign to sign the agreement, मतलब स्पेन इस समझौते पर हस्ताक्षर करने वाला निन्यानवेवां देश बन गया है, निन्यानवेवां सदस्य देश बन गया है। अब ये जो इंटरनेशनल सोलर अलायंस है, ये इंडिया और फ्रांस की एक क्या है, संयुक्त रूप से प्रयास है ताकि दुनिया में जो हम रीन्यूएबल एनर्जी है यानी कि सोलर एनर्जी है उसका ज्यादा से ज्यादा यूज करें। जो हमारे कन्वेंशनल सोर्सेस ऑफ एनर्जी है या फिर पारंपरिक जो आपका ऊर्जा स्रोत है उन पर हमारी निर्भरता कम हो, हम ज्यादा से ज्यादा सोलर एनर्जी को क्या कर सके, हार्नेस कर सके। इस उद्देश्य से इंडिया और फ्रांस ने क्या गठन किया है, इंडियन इंटरनेशनल सोलर अलायंस का। वर्तमान में इसमें कितने सदस्य हैं? वर्तमान में इसमें 119 सदस्य हैं, मतलब 119 देश हैं जिन्होंने जिन्होंने इस इंटरनेशनल सोलर अलायंस को क्या कर लिया है, अपना जरूर लिया है। लेकिन अब यहां पर हम बोल रहे हैं क्या, Spain has become 99th member, मतलब ये निन्यानवेवां वो सदस्य बन गया है जिसने उस समझौते को पालन करने के लिए जो जरूरी दस्तावेज हैं उन पर हस्ताक्षर करके उसे क्या कर दिया है, इंटरनेशनल सोलर अलायंस को दे दिया है। मतलब 119 देशों ने अपनी सहमति दी है कि हम इसका पार्ट रहेंगे, लेकिन 99 ऐसे देश हो गए हैं जिन्होंने एक्चुअली में इस एग्रीमेंट में साइन करके क्या कर लिया है, पूर्ण रूप से इसकी सदस्यता को अपना लिया है। तो हाल ही में निन्यानवेवां देश, आपसे डायरेक्टली सवाल यही पूछा जाएगा, निन्यानवेवां देश कौन सा है जिसने इंटरनेशनल सोलर अलायंस में पूर्ण रूप से अपनी सहमति दे दी है? तो वो है कौन, आपका स्पेन। अब इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? इसका हेडक्वार्टर है इंडिया में, जहां कहां पर, गुरुग्राम में। क्या है यह, ये भी देख लेते हैं। यह राष्ट्रों का एक समूह है जो उष्णकटिबंधीय क्षेत्र में स्थित है और 300 से अधिक दिनों तक धूप प्राप्त करते हैं। यह भारत और फ्रांस की एक क्या है, संयुक्त प्रयास है। It is a group of nation that lies within the tropical region and receives sunshine for more than 300 days. It is a joint effort by India and France. अब जैसा कि आप लोगों को पता है, अगर ये हमारा पृथ्वी है, बीचों बीच से एक इमेजिनरी लाइन हम ड्रॉ करते हैं जिसे हम बोलते हैं भूमध्य रेखा या फिर इक्वेटर।
इक्वेटर या फिर भूमध्य रेखा बोलते हैं हम इसे। ऐसा माना जाता है कि इस भूमध्य रेखा के आसपास में आप लोगों को सबसे ज्यादा क्या देखने मिलती है? बायोडाइवर्सिटी, जैव विविधता। और जैसे जैसे हम इस भूमध्य रेखा के उत्तर और दक्षिण की ओर मूव करने लगते हैं, वैसे वैसे जैव विविधता में कमी आने लगती है। और इसका मुख्य कारण है ये जो भूमध्य रेखा है, यहाँ पर आपकी सूर्य की किरणें साल भर कंटिन्यूअसली क्या होती रहती हैं, पड़ती रहती हैं। अब इसके बाद में हमारे पास दो इमेजिनरी लाइंस और हैं। एक को हम बोलते हैं कर्क रेखा या फिर ट्रॉपिक ऑफ कैंसर, और दूसरी को हम बोलते हैं ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन या फिर मकर रेखा। तो ये हो गया आपका कर्क रेखा और दूसरी हो गई आपके पास में मकर रेखा। ये वो जगह हैं जहां पर आपके सूर्य का मूवमेंट कंटिन्यूअसली होता रहता है। मतलब अगर आप सूरज को देखें तो उसका मूवमेंट केवल इसके बीच में ही होगा, क्योंकि ये ट्रॉपिक ऑफ कैंसर से लेकर के ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन तक ही सूर्य का मूवमेंट होता रहता है। जून में सबसे ज्यादा गर्मी यहां पर आ जाएगा कौन? आपका सूर्य, यानी कि भूमध्य रेखा। जून में भूमध्य रेखा के ऊपर आ जाता है सूर्य, इसलिए उसकी डायरेक्ट किरणें पड़ती हैं किसमें? भूमध्य रेखा पर। फिर ये धीरे से मूवमेंट करते हुए जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर तक पहुंच जाता है कहां पर? ट्रॉपिक ऑफ कैंसर में। ठीक है, ये थोड़ा उल्टा हो गया। अच्छा ठीक है, फिर से आते हैं यहाँ पर हम लोग। जो जून का समय होता है उस समय एग्जैक्टली आपका सूर्य जो होता है वो ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर होता है, जो कि अगर लैटिट्यूड में हम बात करें तो ये हो जाता है आपका तेईस एंड हाफ डिग्री नॉर्थ। अब सूर्य का मूवमेंट अभी जून के समय में ये कहां पर है? ट्रॉपिक ऑफ कैंसर के ऊपर इसकी किरणें डायरेक्ट पड़ रही हैं, इसलिए ये जो आपका पूरा क्या है, उत्तरीय गोलार्ध है, नॉर्दर्न हेमिस्फेयर।
यहाँ पर आपका क्या हो रहा है, गर्मी का मौसम है। लेकिन जैसे जैसे जून के बाद जुलाई, अगस्त, सितंबर होता जाता है तो यही सूर्य आपका किस ओर मूव करने लगता है, वापस भूमध्य रेखा की ओर। और फिर जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर और दिसंबर के टाइम में ये पहुंच जाता है कहां पर, दक्षिणी गोलार्ध के ट्रॉपिक ऑफ कैंसर में, यानी कि सादर्न हेमिस्फीयर में। तो इस दिसंबर के समय आपके सादर्न हेमिस्फीयर में गर्मी का मौसम आ जाता है और जो हमारा नॉर्दर्न हेमिस्फीयर है या फिर उत्तरीय गोलार्ध है वहां पर क्या आ जाता है, वहां पर ठंड का मौसम आ जाता है। हमको देखने ये मिलता है कि ये जो सूर्य का मूवमेंट है ये कंटिन्यूअसली किन किन दो रेखाओं के बीच में हो रहा है, ट्रॉपिक ऑफ कैंसर और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन। इसलिए ये जो पूरा का पूरा क्षेत्र है यहां से लेकर के यहां तक, इसे हम बोलते हैं ट्रॉपिकल रीजन या फिर उष्ण कटिबंधीय क्षेत्र। अब ये उष्ण कटिबंधीय क्षेत्रों में रहने वाले जो देश हैं, स्थापित जो देश हैं, और साथ ही जिनमें 300 से ज्यादा दिनों तक क्या मिल रहा है, सनशाइन मिल रही है, उन सभी का एक गठबंधन बनाने की कोशिश की है किसने किसने, इंडिया और फ्रांस ने, ताकि ये जो सोलर एनर्जी है, सौर ऊर्जा है, हम उसका मैक्सिमम यूटिलाइजेशन कर सकें। ठीक है, तो यही है आपका क्या, अंतरराष्ट्रीय सौर गठबंधन। और इसका निन्यानवेवां देश अभी कौन बन गया है जो इसमें एग्रीमेंट में साइन कर दिया है, वो बन गया है आपका स्पेन। डायरेक्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जाएगा। अब इस जो इंटरनेशनल सोलर, सोलर अलायंस है, इसके ऑब्जेक्टिव्स क्या हैं? एक है आपका एनर्जी सिक्योरिटी या फिर ऊर्जा सुरक्षा, दूसरा है आपका एनर्जी सिक्योरिटी, अच्छा ठीक है ये ऊर्जा सुरक्षा है, तीसरा है आपका एनर्जी ट्रांजिशन या फिर दूसरा, ये दो बार लिखा गया इसको छोड़ देंगे, एनर्जी ट्रांजिशन या फिर ऊर्जा का संक्रमण, यानी कि पारंपरिक जो हमारे स्रोत हैं ऊर्जा के, उससे हमको किस ओर बढ़ना है, गैर पारंपरिक स्रोतों की ओर, या फिर हम ये बोलें कि नॉन रिन्यूएबल जो एनर्जीज हैं हमारी, उसके, उससे हमको हट करके किस ओर बढ़ना है, रीन्यूएबल एनर्जीज की ओर बढ़ना है। और यही एनर्जी ट्रांजिशन का मतलब होता है, है ना। इसके बाद में हमारे पास में ग्लोबल पार्टनरशिप है, यानी कि हमें क्या करना है, वैश्विक साझेदारी करना है, ये भी इसका एक उद्देश्य है। और फाइनली क्या है, capacity building for not so well to do partners, मतलब जो कंट्रीज हमारे इस सोलर अलायंस में क्या बन गई हैं, भागीदार तो बन गई हैं, लेकिन कहीं ना कहीं अपने देश की अर्थव्यवस्था के कारण थोड़ा सा ये लोग जो एनर्जी ट्रांजिशन है इसमें भी, और सोलर जो आपका कैपेसिटी है, सोलर पावर प्लांट्स लगाने की जो कैपेसिटी है, उसमें कहीं ना कहीं लैग कर रहे हैं, तो उनके लिए हम लोगों को क्या करना है, कैपेसिटी बिल्डिंग का काम भी करना है। ठीक है, इन उद्देश्यों के साथ में गठन किया गया था। अब यहां पर आप लोगों के लिए बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है ये, ये है आपका मेन एम।
एम है किसका? सोलर अलायंस का। 2030 तक इसको ये लोग अचीव करने की कोशिश कर रहे हैं। और इसका नाम क्या है? टुवर्ड्स 1000 स्ट्रेटजी, यानी कि 1000 की ओर रणनीति। अब ये 1000 क्या है, इसका एम क्या क्या है? To mobilise US dollar 1000 billions for investment to solar energy solutions by 2020, 2030। मतलब 2030 तक हमें 1000 बिलियन डॉलर्स क्या कर लेने हैं, इन्वेस्टमेंट का अरेंजमेंट करना है, ताकि हम सेफ ट्रांजिशन, स्मूथ ट्रांजिशन कर सकें सोलर एनर्जी पर। दूसरा इसका क्या है, 1000 billion people delivering energy access to 1000 million peoples using clean energy. मतलब 1000 मिलियन लोगों तक क्या पहुंचाना है, साफ या फिर शुद्ध आपका स्वच्छ ऊर्जा पहुंचाने की कोशिश करनी है। फिर तीसरा इसमें जो 1000 टुवर्ड्स का आपका रणनीति है उसमें क्या आ जाएगा, installation of 1000 gigawatt of solar energy, यानी कि 1000 गीगावाट का क्या करना है, सौर ऊर्जा का हमें क्षमता डेवलप कर लेनी है 2030 तक। और फाइनली जो कोयले के आ, कोयला को जला करके हम क्या करते हैं, थर्मल पावर प्लांट्स में इलेक्ट्रिसिटी पैदा करते हैं, उसके कारण कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन होता है। कहीं ना कहीं हमें पेड़ों की कटाई करनी पड़ती है, उसके कारण हमारा जो कार्बन डाइऑक्साइड का सिंक होता है वो कम होता है। तो सोलर एनर्जी के लिए जैसे ही हम ट्रांजिशन करेंगे तो हमारे पास में क्या आ जाएगा, ये चौथा इनका जो 1000 स्ट्रेटजी है उसका ये चौथा पॉइंट आ जाएगा, mitigate global solar emissions to tune to 1000 million tons of carbon dioxide। मतलब जो 1000 मिलियन टन प्रति वर्ष कार्बन डाइऑक्साइड का उत्सर्जन होगा उसको कम करने में क्या करेंगे, कोशिश करेगी कौन, ये जो solar international international solar alliance है। और ये आपकी स्ट्रेटजी है कौन सी, टुवर्ड्स 1000 स्ट्रेटजी। और ये कितने पॉइंट्स में है हमारे पास में, चार पॉइंट्स। पहला है 1000 बिलियन यूएस डॉलर्स का इन्वेस्टमेंट अरेंज करना। दूसरा है 1000 मिलियन लोगों तक स्वच्छ स्रोत का क्या पहुंचाना, ऊर्जा पहुंचाना। तीसरा है हमारे पास में 1000 gigawatt of solar energy capacity generate करना। और चौथा हो जाएगा हमारा 1000 मिलियन टन कार्बन डाइऑक्साइड प्रति वर्ष के उत्सर्जन को क्या करना, घटाना। इसके बाद में यहाँ पे खत्म होता है हमारा इंटरनेशनल सोलर अलायंस। दूसरा जो हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये है आपका फॉर्म 17C। हाल ही में ये न्यूज में कंटिन्यूअसली बना हुआ है फॉर्म 17C। ये है आपका भारतीय लोकतंत्र के त्योहार यानी कि आम चुनाव से संबंधित। अब ये क्यों है न्यूज में, पहले ये देख लेते हैं। A petition in Supreme Court was admitted asking Election Commission of India to publish the data of Form 17C to publish to public domain within 48 hours of closing of voting. क्या बोलना चाह रहा है, जो आ, आपका फॉर्म 17C है, इसके डेटा जो आपका इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है वो हर मतदान के चरण के 48 घंटों के अंदर में इसके डेटा को पब्लिक डोमेन में जारी कर दे, ऐसी एक पिटीशन लागू की गई है या फिर लाई गई है कहां पर, सुप्रीम कोर्ट में। क्यों लाई गई है, आगे देखते हैं। पहले देख लेते हैं ये फॉर्म आखिर है क्या। What is it? It is a form that records multitude of data including wide information, that is number of polling booth, name of polling booth, the number of voters, data from form 17A। मतलब फॉर्म 17A में हमारा क्या रहता है, वोटर्स का डाटा रहता है कि एक इलेक्शन निर्वाचन क्षेत्र में कितने आपके वोटर्स हैं। इसके बाद में नंबर ऑफ वोटर्स रिजेक्टेड, फिर the number of voters finally accepted. मतलब यह एक ऐसा फॉर्म है जो पोलिंग बूथ की विस्तृत जानकारी रखता है। पोलिंग बूथ की संख्या, मतदान केंद्र का नाम, मतदाताओं की संख्या, जो कि कहाँ मिल रही है हमको, मतदाता मतदाताओं की संख्या कहाँ मिल रही है, फॉर्म 17A में मिल रही है। इसके बाद में खारिज किए गए मतदाताओं की संख्या, फिर अंततः स्वीकार किए गए वोटों की संख्या सहित कई अन्य रिकॉर्ड भी ये क्या करता है, रखता है फॉर्म 17C। तो इसको क्या करने की क्या करने की मांग की जा रही है, पब्लिक डोमेन में इसको पब्लिश करने की मांग की जा रही है within 48 hours of voting. अब ये जो फॉर्म का दूसरा भाग है वो भी बहुत महत्वपूर्ण है, क्योंकि यह गिनती के दिनों में काम आता है जब मतदान के दिनों में स्वीकृत वोटों की कुल संख्या के मुकाबले सभी उम्मीदवारों के लिए मतदाताओं की संख्या का जांच किया जाता है। यह किसी भी पार्टी द्वारा या किसी पार्टी के लिए वोटों की हेराफेरी से बचाव के लिए है। मतलब जिस दिन वोटिंग होती है उस दिन ये काउंट किया जाता है कि टोटल वोट्स कितने पड़े हैं किसी भी पोलिंग बूथ में, और साथ में हर जो वहां का कैंडिडेट है उसको कितने वोट्स मिले हैं, नोटा को कितने वोट्स मिले हैं। तो जब हम सभी को टोटल करते हैं, सारे कैंडिडेट्स को मिलने वाले वोट, नोटा के वोट, तो वो जाकर के कुल मिलाकर के कितने होने चाहिए, वो कुल मिलाकर के उतने होने चाहिए जितने वोट्स उस दिन उस पोलिंग बूथ पर पड़े हैं। तो इसलिए भी ये काम आता है क्या आपका फॉर्म 17C। अब देखिए, it is a form found in conduct of election rules 1961, very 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 important. आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछेगा फॉर्म 17A या फिर फॉर्म 17C जो हाल ही में कंट्रोवर्सी में बना रहा है न्यूज में, उसका स्रोत क्या है, वो कहां से मिला है? क्या ये रिप्रेजेंटेशन ऑफ पीपल्स एक्ट 1961 से मिला है, क्या ये आपको मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट के एक्ट से मिला है, या फिर कंडक्ट ऑफ इलेक्शन रूल्स 1961 से मिला है? तब आप लोगों को ये ध्यान रखना है कि ये कहां से मिल रहा है आपको, कंडक्ट ऑफ इलेक्शन रूल्स <clears throat> 1961 में इसका क्या है, स्रोत है इस फॉर्म 17 सी का। अब ये विवाद क्या है, चुनाव आयोग द्वारा पहले और दूसरे चरण के मतदान के आंकड़ों को जारी करने में देरी हुई और साथ-साथ जो प्रीलिमिनरी या फिर प्राथमिक आपके डेटा, जो जिस दिन पोलिंग हुआ था उस दिन जो चुनाव आयोग ने डेटा दिए थे, और साथ ही चुनाव आयोग द्वारा स्वीप कार्यक्रम के माध्यम से S V E E P SVEEP कार्यक्रम के माध्यम से क्या किया जाता है, वोटर्स टर्न आउट रेशियो बताया जाता है, वोटर्स टर्न आउट रेशियो। ये जो आपका वोटर्स टर्न आउट रेशियो है इसको बताने में क्या हो गया है, चुनाव आयोग से देरी हो गई थी पहले और दूसरे चरण के बाद में, जिसके बाद में ऑपोजिशन पार्टीज ये बोल रही थी कि मॉर्फ किया जा रहा है, जो आपके वोट्स हैं, वोटिंग के आंकड़े हैं, उनको क्या किया जा रहा है, मॉर्फ किया जा रहा है। इसलिए हम अ, सुप्रीम कोर्ट से ये अनुरोध करते हैं कि जो चुनाव आयोग है, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया है, वो फॉर्म 17 सी के डेटा को क्या कर दे, within 48 hours of election क्या कर दे, उसे पब्लिक डोमेन में पब्लिश कर दे। तब फिर यहाँ पर ये पूरा विवाद सामने आया। इसके बाद में इलेक्शन कमीशन ने इसके ऊपर क्या कहा है ये भी देख लेते हैं। सुप्रीम कोर्ट में पिटीशन लागू हुआ, पिटीशन के लिए इलेक्शन कमीशन को वहाँ पर खड़े होने को कहा गया कि आपके खिलाफ ऐसी ऐसी पिटीशन आई है, आपका क्या जवाब है इस पर। तब इलेक्शन कमीशन ने इसके बारे में क्या कहा है ये भी सुन लेते हैं, क्योंकि ये कहीं ना कहीं हमारे राइट टू इंफॉर्मेशन से संबंधित पूरा का पूरा मामला चल रहा है। ठीक है, तो release of data could create confusion at it includes postal ballot figures, मतलब डेटा जारी होने से भ्रम पैदा हो सकता है क्योंकि इसमें डाक मत पत्रों को भी शामिल किया जाता है। ये कहना है किसका, इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया का। इसके बाद में क्या बोल रहा है, जो आपके, अ, फॉर्म 17 सी के डेटा को पब्लिश करने कहा जा रहा है उसको क्या किया जा सकता है, मॉर्फ किया जा सकता है। मतलब उसमें जो वोटर्स के डेटा है उनको इजीली कोई भी अपने फोन से या कंप्यूटर से क्या कर सकता है, डेटा को चेंज कर सकता है, और उससे क्या हो जाएगा, वाइड स्प्रेड डिस्कम्फर्ट फैल जाएगा। यानी कि images of published numbers can be morphed leading to a wide spread discomfort. प्रकाशित संख्या की छवियों के साथ में छेड़छाड़ किया जा सकता है जिससे व्यापक असुविधा फैल सकती है। ठीक है, इसके बाद में इसने अगली जो बात कही है वो कही है no legal mandate to release the data. हमको कहीं से भी ये बोला नहीं गया है लीगली कि हमको ये डेटा को रिलीज करना आवश्यक है। इसके बाद में ये बोल रहे हैं क्या, फाइनली सुप्रीम कोर्ट से अनुरोध कर रहे हैं ये इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया वाले कि ये जो पिटीशन है जिसमें बोला गया है फॉर्म 17 सी को रिलीज करने के लिए ऑन पब्लिक डोमेन, इसे क्या कर दिया जाए, रद्द कर दिया जाए। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। तो ये था पूरा का पूरा आपका मामला किससे संबंधित, फॉर्म 17 सी से।
तीसरा जो हमारे लिए इंपॉर्टेंट है इस हफ्ते वो है Indian cellular and electronics association की एक रिपोर्ट आई है। भारतीय सेल्यूलर और इलेक्ट्रॉनिक्स एसोसिएशन की एक रिपोर्ट आई है जिसके बाद जिसमें ये बताया गया है कि जो आपका वित्तीय वर्ष 2023-24 का रहा, यानी कि मार्च 2023 से लेकर के सॉरी अप्रैल 2023 से लेकर के मार्च 2024 तक का समय रहा, फर्स्ट अप्रैल से 31 मार्च तक का जो समय रहा, जिसे हम एक वित्तीय वर्ष बोलते हैं, वित्तीय वर्ष 2023-24, इसमें smartphones have become the fourth largest export product of India with 42% contribution in export reaching to about rupees 1.29 lakh crore. It has taken over the place of motor gasoline. Smartphone Bharat का चौथा सबसे बड़ा निर्यातक उत्पाद बन गया है, जिसका निर्यात बयालीस प्रतिशत निर्यात में बयालीस प्रतिशत का क्या है योगदान के साथ साथ लगभग एक दशमलव दो नौ लाख रुपए, दो नौ लाख करोड़ रुपए तक पहुंच गया है। इसने मोटर गैसोलीन की जगह ले ली है। ठीक है, तो क्या हो गया है, फोर्थ लार्जेस्ट एक्सपोर्टिंग प्रोडक्ट बन गया है। कौन? हमारा स्मार्टफोन मैन्युफैक्चरिंग। आप सभी को पता होगा स्मार्टफोन मैन्युफैक्चरिंग में इंडिया का पूरी दुनिया में सेकंड रैंक है, चाइना के बाद सेकंड हमारा इंडिया है जो क्या करता है, मैक्सिमम स्मार्टफोन्स मैन्युफैक्चर करता है। अब इसका कारण क्या रहा? इसका कारण रहा due to 158% increase in shipment to America last year. मतलब पिछले वर्ष अमेरिका में एक सौ अंठावन प्रतिशत की वृद्धि हुई है शिपमेंट में भारत से, जिसके कारण हमको ये क्या करना, ये देखने को मिला है कि मोटर गैसोलीन को पिछाड़ करके स्मार्टफोन्स हमारा चौथे नंबर का क्या हो गया है, एक्सपोर्ट मटेरियल बन गया है। भारत स्मार्टफोन निर्यात में चीन के बाद दूसरे स्थान पर है, अभी हमने देखा। आगे चलते हैं। अब ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है क्योंकि स्मार्टफोन्स ने हाल ही में अपना एक पायदान बनाया है। कहां से कहां पहुंच गई है, पहले पांचवें नंबर में थी, अब चौथे नंबर में है। तो वन डे एग्जाम्स में आगामी दो से तीन महीने चार महीने के अंदर होने वाले जो वन डे एग्जाम्स होंगे उसमें आप लोगों को क्या करेगा, ये पांचों को देगा और इसको क्रम में जमाने बोलेगा। पहले से लेकर के पांचवें नंबर तक का जो भारत के निर्यातक उत्पाद है उनको आप उनकी निर्यात में योगदान के आधार पर क्या करेंगे, जमाएंगे, ये आपको दे सकता है। तो सबसे पहला क्या है, ऑटोमोबाइल डीजल, दूसरा है पॉलिश्ड डायमंड, तीसरा है एविएशन टरबाइन फ्यूल, उसके बाद में स्मार्टफोन्स और motor gasoline. Automobile diesel, polish किया हुआ डायमंड, विमानन टरबाइन ईंधन, स्मार्टफोन और मोटर गैसोलीन, ये हैं आपके टॉप फाइव क्या एक्सपोर्ट प्रोडक्ट्स। आगे चलते हैं, ईरान चौथा हमारे लिए जो बहुत इंपॉर्टेंट है ये है ईरान। ईरान में हमने हमारे वीडियो की शुरुआत में ही बात की, एक बहुत ही दुखद हादसे में, हेलीकॉप्टर क्रैश में ईरान के जो प्रेसिडेंट थे इब्राहिम रईसी, उनके साथ साथ उनके विदेश मंत्री मंत्री बहुत सारे सचिव, इन सभी का क्या हो गया है, एक दुखद निधन हो गया है। जिसके बाद में ईरान में जो आपके वाइस प्रेसिडेंट थे, वहां के वाइस प्रेसिडेंट मोहम्मद मोखबिर, इनको क्या बना दिया गया है, वहां का एक्टिंग प्राइम प्रेसिडेंट बना दिया गया है। और ये भी मैंडेट किया गया है कि जो वहां के राष्ट्रपति के चुनाव होंगे, प्रेसिडेंशियल इलेक्शंस होंगे, वो अगले 50 दिनों के अंदर हो जाते हैं। ईरान हमारे लिए इतना ज्यादा इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि यहाँ पर है चाबहार फोर्ट, चाबहार बंदरगाह, ये आपके गल्फ ऑफ ओमान में है, गल्फ ऑफ ओमान में मरकान कोस्ट। तो गल्फ ऑफ ओमान के मरकान कोस्ट में एक बंदरगाह है जिसका नाम है चाबहार फोर्ट। और इसमें हाल ही में भारत और ईरान, इंडिया और ईरान के मध्य एक क्या हुआ है, मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग साइन किया गया है। अगले 10 साल तक ये जो आपका बंदरगाह है इसे भारत क्या करेगा, डेवलप करेगा और यूज करेगा। और इसके माध्यम से जो आपका पूरा मिडिल ईस्ट का एरिया है, यानी कि कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, उज्बेकिस्तान, है ना, तुर्कमेनिस्तान, अफगानिस्तान, साथ साथ यूरोप, रशिया, ये सभी के लिए एक अल्टरनेटिव रूट हमको मिल जाता है, चाहे वो ऑयल के लिए हो, चाहे हमारे दूसरे प्रोडक्ट्स के लिए हो। हमको पाकिस्तान को बाईपास करने का मौका मिल रहा है इस चाबहार पोर्ट के। और चाबहार पोर्ट में ये एग्रीमेंट साइन होने के लगभग 4 से 5 दिनों के अंदर ही इतनी बड़ी घटना हो गई, जिसमें ये इब्राहिम रईसी और इनके जो विदेश मंत्री थे, इन दोनों का ही बहुत बड़ा हाथ था हमारे इस चाबहार के एग्रीमेंट में। लेकिन एग्रीमेंट होते ही इन दोनों का क्या हो गया है, दुखद निधन हो गया है। आगे चलते हैं। अब हमारे पास में कुछ ऐसे महत्वपूर्ण जगहें हैं, है ना, स्थान है जिनके बारे में हमको जानना जरूरी है। एक एक करके हम उनको भी देख लेते हैं। Sikkim, Sikkim becomes the first state of India to introduce AI based traffic management system from 25 May 2024। यानी कि सिक्किम 25 मई 2024 से एआई आधारित, एआई मतलब आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस आधारित यातायात प्रबंधन शुरू करने वाला भारत का पहला और एकमात्र राज्य बन जाता है। Very important.
आगामी एक वर्षों तक आपके वनडे एग्जाम्स में ये आपको टकराएगा, ये आपको देखने को मिलेगा ही मिलेगा, ठीक है। और इसके फायदे क्या होने वाले हैं? Complete traffic management will be on modernised and smart mode, मतलब जो आपका संपूर्ण यातायात प्रबंधन है आधुनिक एवं स्मार्ट मोड पर हो जाएगा। इसके बाद वाहनों की जो चोरी होगी, यातायात नियमों के उल्लंघन होंगे, इनसे त्वरित निदान करने के लिए हमको क्या मिल जाएगा, एक रास्ता मिल जाएगा। तो हालांकि हमारे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट ये है कि कौन सा ऐसा राज्य है भारत का जो AI based traffic management system लागू करने वाला एकमात्र और पहला क्या बन गया है, राज्य बन गया है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला है हमारे पास में कुलशेखरपट्टिनम तमिलनाडु। ये भी आप लोगों के लिए बेहद इंपॉर्टेंट है, वेरी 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 इंपॉर्टेंट। आप लोगों से डायरेक्ट पूछा जाएगा ये कुलशेखरपट्टिनम किस राज्य में है, ठीक है। तो ये है आपका तमिलनाडु में। तमिलनाडु में एक जगह है कुलशेखरपट्टनम, यहां पर क्या किया जा रहा है, दो नए एरोस्पेस पार्क की क्या किया जा रहा है, गठन किया जा रहा है, और साथ ही दो रक्षा गलियारों का भी क्या कराया जा रहा है, यहाँ पर स्थापना की जा रही है। मतलब two new aerospace park and two defence corridors are being established with rupees 950 crore के इन्वेस्टमेंट के साथ में। अब ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? क्योंकि ये वन स्टॉप सॉल्यूशन होने वाला है जो आपका सैटेलाइट मैन्युफैक्चरिंग है, मैन्युफैक्चरिंग से लेकर के लॉन्चिंग स्टेज तक, प्रोपल्शन से लेकर के उसके असेंबलेंस तक, सब कुछ एक सैटेलाइट का अब कहां पर होगा? ये कुलशेखरपट्टिनम तमिलनाडु में होगा। तो ये हमारे भविष्य में पूरी दुनिया का क्या बनने वाला है, एरोस्पेस कैपिटल बनने वाला है हमारा कौन, कुलशेखरपट्टिनम। <clears throat> क्या हमारे पास कोई और इंफॉर्मेशन है इसके लिए? बिल्कुल। India has increase foreign investment in satellite industry to 100%। मतलब जो फॉरेन इन्वेस्टमेंट है, विदेशी निवेश, इसका एक क्या होता है, सीमा होती है। कुछ क्षेत्रों में सीमा हम लागू करते हैं ताकि हम विदेशों पर पूर्णतः निर्भर ना हो जाएं। लेकिन जो सैटेलाइट का हमारा पूरा क्षेत्र है उसमें हमने अपने फॉरेन इन्वेस्टमेंट को, चाहे वो एफडीआई हो, फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट हो, प्रत्यक्ष विदेशी निवेश हो, या फिर फॉरेन पोर्टफोलियो निवेश हो, फॉरेन विदेशी पोर्टफोलियो निवेश हो, इन दोनों की ही सीमा को घटा करके, हटा करके हमने कितना कर दिया, 100%। मतलब पूर्णतः ओनरशिप हो सकती है इसमें किसकी, विदेशी कंपनियों की। इसलिए Tamil Nadu is set to become the aerospace capital of the world.
दुनिया का एरोस्पेस राजधानी बनने के लिए क्या हो गया है, अपना टेम्पो सेट कर चुका है तमिलनाडु। आगे चलते हैं। Indonesia, Elon Musk launched Starlink in Indonesia. अब ये स्टारलिंक को हाल ही में इंडोनेशिया में क्या कर दिया गया है, लॉन्च कर दिया गया है। और ये स्टारलिंक क्या है, ये आपका जो स्पेस एक्स है, इलॉन मस्क की स्पेस एक्सप्लोरेशन कंपनी है स्पेस एक्स, उसके अंडर में एक satellite based internet providing company है कौन, स्टारलिंक। अब ये स्टारलिंक को कहाँ आपका वो कर दिया गया है, शुरू कर दिया गया है, तो ये इंडोनेशिया में शुरू कर दिया गया है। ठीक है, इसमें हमारे लिए जानने लायक बस इतना ही है। चौथा हमारे पास जो स्थान है महत्वपूर्ण वो है ब्राजील। और ब्राजील इसलिए है क्योंकि ये 2027 में होने वाली जो महिला फुटबॉल विश्व कप है इसकी मेजबानी करने वाला है। Brazil is set to host FIFA 2027 women's football world cup. और ये जो डेटा है ये अभी आपका हाल ही में दो तीन दिन पहले आया है। ये इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता है क्योंकि ये पहला first ever South American country बन जाएगा, पहला दक्षिणी अमेरिकी एक देश बन जाएगा जो इस प्रतियोगिता की क्या करने वाला है, मेजबान करने वाला है। ठीक है, चलिए आगे चलते हैं। अब हमारे पास में कुछ इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज है या फिर महत्वपूर्ण चर्चित व्यक्ति हैं जो हाल फिलहाल में चर्चा का विषय बने रहे हैं। पहली है आपके पास में ज्योति रात्रे। अब ये ज्योति रात्रे क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि Jyoti became Jyoti became the oldest women of India, oldest women of India to climb the highest peak of world, that is Mount Everest. मतलब माउंट एवरेस्ट को या फिर फतेह करने वाली, माउंट एवरेस्ट को फतेह करने वाली, उस पर चढ़ाई करने वाली सबसे ज्यादा उम्र दराज महिला बन गई हैं, सबसे ज्यादा उम्र दराज व्यक्ति बन गई है हमारे भारत की कौन, ज्योति रात्रे। और इन्हें माउंट एवरेस्ट की चढ़ाई कितने की उम्र में की है, इन्होंने 55 साल की उम्र में इसकी क्या की है, चढ़ाई की है। और माउंट एवरेस्ट की हाइट कितनी है, 8848.86 मीटर्स। ठीक है, इसलिए हमारे लिए ज्योति रात्रे इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। अगले हैं हमारे पास में संजीव सूरी। हाल ही में भारतीय उद्योग परिसंघ का क्या बनाया गया है, इन्हें अध्यक्ष बनाया गया है, जो एक गैर सरकारी व्यापारिक संघ है और वकालत समूह है जिसका मुख्यालय कहाँ है, नई दिल्ली में है। Recently appointed president of Confederation of Indian Industry which is a non governmental गैर सरकारी trade association and advocacy group headquartered at Delhi. चलिए आगे चलते हैं। कामी रीटा शेरपा, ये है आपकी नेपाल की एक शेरपा है ये।
शेरपा मतलब उच्च स्तरीय आपके पर्वतारोहण करने वाले लोग जो अपने साथ साथ दूसरों को प्रशिक्षण भी देते हैं और उनकी मदद भी करते हैं एक्सप्लोर करने में दुनिया के कठिन चोटियों को, उनको शेरपा बोला जाता है। इन्हीं शेरपा में से एक है आपके पास में कामी रीटा, जो कहाँ से हैं? नेपाल से हैं। और इन्होंने अपना स्वयं का ही रिकॉर्ड तोड़ दिया है माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई करने का। माउंट एवरेस्ट पर इन्होंने आज तक 30 बार चढ़ाई कर ली है, 30 टाइम्स। सन 2018 के मई से इनके पास में ये रिकॉर्ड कंटिन्यूअसली है। सन 2018 के मई में इनको पहली बार ये रिकॉर्ड प्राप्त हुआ कि इन्होंने सर्वाधिक बार क्या किया, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई करी, फतेह करी। उसके बाद से ये कंटिन्यूअसली अपना ही रिकॉर्ड तोड़ती जा रही हैं और अभी फिलहाल फिलहाल में इन्होंने 30 बार माउंट एवरेस्ट पर चढ़ाई करके अपना ही रिकॉर्ड फिर से क्या कर दिया है, तोड़ दिया है। तो कामी रीटा शेरपा कहाँ से हैं, आपको ये याद रखना है, माउंट एवरेस्ट चढ़ने वाली हैं ये। ये कहाँ से हैं? ये हैं नेपाल से, ठीक है। तो वही शेरपा क्या है, मार्गदर्शक और विशेष विशेषज्ञ जो विशिष्ट पर्वतारोही होते हैं, दूसरों को कठिन इलाकों का पता लगाने में मदद करते हैं, ठीक है। ये होते हैं शेरपा। आगे चलते हैं, हमारा कौम्या काम्या कार्तिकेयन, ये है आपकी काम्या कार्तिकेयन। ये भी आपके माउंट एवरेस्ट पर चढ़ गई हैं भारत से, और अपने पिता एस कार्तिकेयन के साथ में ये माउंट एवरेस्ट पर चढ़ी। और जैसा कि ज्योति रात्रे ने हमारे पास में क्या बनाया था, एक रिकॉर्ड बनाया, सबसे ज्यादा उम्र दराज व्यक्ति जो माउंट एवरेस्ट पर चढ़ी, उसी प्रकार ये जो काम्या कार्तिकेयन है ये भी पर्वतारोही है, माउंटेनियर है, और ये भारत की यंगेस्ट यंगेस्ट पर्सन बन गई है जो कहाँ चढ़ पाई है, माउंट एवरेस्ट पर। तो आप लोगों से क्वेश्चन ऐसा पूछ सकता है, रिसेंटली कौन दो ऐसी जोड़ियां हैं जो सर्वाधिक उम्र में और सबसे कम उम्र में भारत के आ, माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने का रिकॉर्ड सेट किया है, है ना। तो ज्योति रात्रे सर्वाधिक उम्र में और काम्या कार्तिकेयन सबसे कम उम्र में माउंट एवरेस्ट चढ़ने वाली व्यक्ति बन गई हैं। इसके बाद में हमारे पास में जो इंपॉर्टेंट आ जाते हैं ये हैं टेलर स्विफ्ट। ये एक अमेरिकन पॉप सिंगर हैं, ये वर्ल्ड की सबसे टॉप नंबर पर सिंगर हैं अभी, पॉप सिंगर। और हाल ही में इन्होंने अपना एक एल्बम रिलीज किया है जो काफी इनके व्यक्तिगत जीवन पर आधारित माना जा रहा है, और ये आपका एल्बम है द टॉर्चर्ड पोएट्स डिपार्टमेंट। तो आपसे डायरेक्टली क्वेश्चन पूछेगा, द टॉर्चर्ड पोएट्स डिपार्टमेंट किस सिंगर द्वारा आपको क्या किया गया है, रिलीज किया गया एल्बम है। जब आपसे ये पूछा जा सकता है कि तरला दलाल का कैरेक्टर कौन निभा रही हैं, क्या वो काजोल हैं, क्या वो हुमा कुरैशी हैं, या फिर आलिया भट्ट हैं, तो फिर इससे भी सवाल आ सकता है, क्योंकि ये एल्बम रिलीज होते ही काफी सारे रिकॉर्ड्स को क्या कर दे रही है, तोड़ रही है। जैसे कि पहला रिकॉर्ड इसके पास में है, एक दिन में 38 करोड़ स्ट्रीमिंग्स हुई है स्पॉटिफाई में। स्पॉटिफाई आपका एक क्या है, म्यूजिकल ऐप है। म्यूजिक का क्या है, ऐप है, जिसमें दुनिया भर के एल्बम्स को क्या किया जा सकता है, आ, सुना जा सकता है, है ना। तो उस स्पॉटिफाई में 38 करोड़ स्ट्रीमिंग्स एक दिन में होने का रिकॉर्ड बनाया है। दूसरा, the song of the year बन गया है ये सॉन्ग रिलीज होने के 48 घंटे के अंदर में ही। और तीसरा, ये दोनों आपके इस एल्बम से संबंधित क्या है, रिकॉर्ड्स हैं। इसके बाद में according to Forbes, Taylor Swift is the first singer who has earned 1.1 billion dollars. मतलब एक बिलियन डॉलर से ज्यादा कमाने वाली जो एकमात्र सिंगर है पूरी दुनिया की, वो है कौन, टेलर स्विफ्ट। इसके बाद में इन्हें 14 ग्रैमी अवार्ड्स मिल चुके हैं। आज तक इन्हों, इन्होंने 14 ग्रैमी अवार्ड्स जीते हैं। और साथ ही एक आपके कैटेगरी, कैटेगरी होती है ग्रैमी अवार्ड में एल्बम ऑफ द ईयर की। ये एल्बम ऑफ द ईयर का 4 ग्रैमी अवार्ड जीतने वाली एकमात्र पॉप सिंगर हैं। तो इतने सारे यहाँ पर रिकॉर्ड सेट कर रही हैं कौन, टेलर स्विफ्ट। एक तो इन्होंने 14 ग्रैमी अवार्ड्स जीते हैं टोटल में, 4 ग्रैमी अवार्ड्स इन्होंने जीते हैं एल्बम ऑफ द ईयर के आपके क्राइटेरिया में। और इतने बार ग्रैमी जीतने वाली ये एकमात्र क्या है, सिंगर है जिन्होंने एल्बम ऑफ द ईयर के लिए सर्वाधिक बार यानी कि 4 बार क्या जीता है, ग्रैमी अवार्ड जीता है। इसके अलावा और ये क्या कर रही हैं, स्पॉटिफाई पर इनका जो अभी हाल ही में रिलीज आपका एल्बम है द टॉर्चर्ड पोएट्स डिपार्टमेंट, एक दिन में 38 करोड़ बार इसे सुना गया है। दूसरा, 48 घंटों के अंदर में ही सॉन्ग ऑफ द ईयर बन गया है ये पूरे विश्व का। तो ये सारे रिकॉर्ड्स तोड़ दिया है कौन, आपका ये album the tortured poets department. और इसकी लेखिका, इसका म्यूजिक डायरेक्शन, इसका सिंगिंग, सब कुछ करने वाली कौन है, टेलर स्विफ्ट, जो दुनिया की सबसे नंबर 1 पर है कौन, पॉप सिंगर के कैटेगरी में। ठीक है, इसके बाद हम देखते हैं हमारे खेल में हमारे भारत का क्या प्रदर्शन रहा है। वेरी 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 इंपॉर्टेंट, आज तक का भारत का हमारा सबसे बेस्ट परफॉर्मेंस रहा है वर्ल्ड पैरा एथलेटिक्स में, विश्व पैरा एथलेटिक्स में हमारा बेस्ट परफॉर्मेंस रहा है। कहां पर हुआ ये? ये हुआ कोबे, जो कि जापान में है। हमने कुल मिलाकर के 17 मेडल्स हमने क्या किए हैं, जीते हैं। कितने मेडल्स जीते हैं हमने? 17 पदक हमने जीते हैं। और ये 17 पदक कैसे जीते हैं हमने? 6 गोल्ड जीते हैं, यानी कि 6 स्वर्ण पदक जीते हैं, 5 हमने सिल्वर मेडल जीते हैं या फिर रजत पदक जीते हैं, और 6 हमने क्या जीता है, ब्रोंज मेडल जीता है। इसके साथ साथ हमने और क्या किया है, एक विश्व रिकॉर्ड बनाया है, वर्ल्ड रिकॉर्ड, एक हमने एशियन रिकॉर्ड बना दिया है और एक हमने चैंपियनशिप रिकॉर्ड बना दिया है।
तो ये आपके आगामी एक वर्षों में होने वाले जितने भी एग्जाम्स हैं उन सब के लिए बेहद महत्वपूर्ण हो जाता है। वही डेटा है, छह गोल्ड, पांच सिल्वर, छह bronze. India's best performance of world championship. Overall जो रैंक रही हमारी है वो कौन सी रही है? छठवीं रैंक रही है। पहले रैंक पर रहा आपका चाइना, दूसरे पर रहा ब्राजील और तीसरे पर रहा कौन? उज्बेकिस्तान। ठीक है, अब जो हमारे रिकॉर्ड्स की जिनकी हम बात कर रहे थे, एक हमारा बना है क्या? वर्ल्ड रिकॉर्ड। और ये वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाने वाली कौन है? दीप्ति जीवांश। इन्होंने क्या किया है? इन्होंने 400 मीटर रेस में पचपन दशमलव पांच, पचपन दशमलव दो शून्य सेकेंड्स में 400 मीटर की रेस जीत करके इन्होंने एक वर्ल्ड रिकॉर्ड जीता है, यानी कि विश्व कीर्तिमान स्थापित किया है इन्होंने। इसके बाद में हमारे पास में दूसरा है जो एशियन अवार्ड हम लोगों को क्या किया गया है, हमने बनाया है, एशियन कीर्तिमान बनाया है हमने। और ये बनाने वाले कौन है? ये हैं आपके सचिन खिलारी। और इन्होंने भी क्या जीत लिया है? गोल्ड मेडल जीत लिया है। और ये कौन से खेल से संबंधित हैं? इन्होंने शॉर्ट पुट में क्या किया है? एशियन रिकॉर्ड बनाया है। इसके बाद में तीसरे जो हमारे व्यक्ति हैं वो है मरियप्पन थांगावेलू। मरियप्पन थांगावेलू यहाँ पर है, ये है हमारे मरियप्पन थांगावेलू। इन्होंने क्या बनाया है? इन्होंने भी गोल्ड जीता है किसमें? मेंस हाई जंप में। और इन्होंने क्या बना दिया है? एक चैंपियनशिप का रिकॉर्ड बना दिया है। तो ये तीन हमारे मेजर जो रिकॉर्ड्स हमने बनाए हैं वो हैं। इसके बाद में तीन और हमें गोल्ड मेडल मिले हैं। एक मिला है सुमित अंतिल को, जिसने जैवलिन थ्रो में ये क्या बनाया है, भाला फेंक में अपना क्या बनाया है, गोल्ड मेडल हासिल किया है। दूसरी है एकता भयाना, इन्होंने विमेंस क्लब थ्रो में क्या किया है, विमेंस क्लब थ्रो में एक गोल्ड मेडल हासिल किया है। इसके बाद में आ गए हमारे सिमरन शर्मा, इन्होंने 200 मीटर रेस में क्या किया है, विमेंस 200 मीटर रेस में हमारे क्या जीता है, गोल्ड मेडल जीता है। इसके बाद में दूसरा हमारे लिए जो इंपॉर्टेंट हमारा स्पोर्ट्स है वो है वर्ल्ड वेट लिफ्टिंग कंपटीशन, जो कि लीमा पेरू में हुआ। लीमा पेरू, और ये पेरू भी आपका क्या है, एक साउथ अमेरिकन कंट्री है पेरू, है ना। <coughs> सॉरी। तो ये जो आपका world youth weight lifting competition हुआ, विश्व युवा भारोत्तोलन प्रतियोगिता, इसमें 15 वर्षीय प्रीति स्मिता भोई, हमारे भारत की 15 वर्षीय प्रीति स्मिता भोई ने विश्व कीर्तिमान रच दिया है। इन्होंने वर्ल्ड रिकॉर्ड बनाया है। 40 किलोग्राम की कैटेगरी में इन्होंने 76 kilo clean and jerk event में क्या किया है, वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है। कितना, 76 केजीज को क्या करके, उठा करके, वेट लिफ्ट करके इन्होंने क्या बना दिया है, वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है, है ना। तो इस स्पर्धा में भारत की ज्योत्सना ने भी उनहत्तर किलोग्राम वजन उठाकर भारत के लिए रजत पदक जीता है। मतलब यहाँ पर गोल्ड भी हम जीत रहे हैं और सिल्वर भी हम जीत रहे हैं। गोल्ड जीतने वाली कौन है? प्रीति स्मिता, प्रीति स्मिता। और सिल्वर जीतने वाली कौन है? ज्योत्सना। और ये प्रीति स्मिता ने एक और क्या काम कर दिया है? वर्ल्ड रिकॉर्ड बना दिया है। और ये कौन से इवेंट में बनाया है इन्होंने? क्लीन एंड जर्क इवेंट में। और ये कौन सी प्रतिस्पर्धा है? तो ये है world youth weight lifting competition, जो कि हाल ही में पेरू में ऑर्गेनाइज कराया गया। इसके अलावा हमारे पास और भी दो मेडल्स आए हैं। एक पायल हैं जिन्होंने 45 किलोग्राम की कैटेगरी में सिल्वर मेडल जीता है, और एक बाबुल, बाबूलाल हेम्ब्रोम है जिन्होंने ब्रोंज मेडल भी 46 वर्ग की आपकी कैटेगरी में क्या किया है, जीता है। इसके बाद में हमारे पास में आ जाता है एशियन रिले चैंपियनशिप। तो हाल ही में थाईलैंड की कैपिटल बैंकॉक में क्या किया गया है, एशियन रिले एक जो कंपटीशन होता है उसका आयोजन किया गया। इसमें 400 इंटू चार मीटर जो रिले है उसमें हमारी भारतीय मिक्स्ड टीम यानी कि मेल फीमेल मिक्स्ड टीम ने क्या किया है, गोल्ड मेडल जीता है। तो एशियन रिले चैंपियनशिप में भी हमने क्या जीत लिया है, गोल्ड मेडल जीत लिया है। और ये क्या है, एक टीम इवेंट होता है जिसमें मेल फीमेल दोनों होते हैं। रिले है, ये रेस है 400 मीटर इंटू फोर का ये रेस है, ठीक है। अब इसमें देखते हैं कौन-कौन टीममेट्स रहे। एक है मोहम्मद अजमल, दूसरी है ज्योतिका श्री डांडी, तीसरे हैं अमोज जैकब और चौथे हैं सुभाष वेंकटेश। मोहम्मद अजमल, दूसरी हैं ज्योतिका श्री डांडी, तीसरे हैं अमोज जैकब और चौथे हैं सुभाष वेंकटेश। इन चारों की टीम ने क्या किया है, गोल्ड मेडल हासिल किया है। इसके बाद में थाईलैंड ओपन, यानी कि ये हम शायद हमारे पिछले वीडियो में भी हम देख चुके हैं। थाईलैंड ओपन कौन से खेल से संबंधित है, तो ये संबंधित है आपका बैडमिंटन से। 2024 का जो संस्करण रहा इसको जीतने वाले कौन है, इसको जीतने वाले हैं आपके सात्विक साईराज रंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी, जो हमारे भारत के स्टार शटलर्स हैं। इन्होंने क्या किया है, थाईलैंड ओपन जीता है। थाईलैंड ओपन जीतने का क्रम ये दूसरा है, यानी कि ये लोग एक बार और थाईलैंड ओपन जीत चुके हैं, ये दूसरी बार इन्होंने थाईलैंड ओपन जीता है। 2024 में इन्होंने एक और विश्व प्रतिस्पर्धा जीत चुकी है और इसका नाम है क्या, फ्रेंच ओपन। और ये सब के साथ साथ आज के डेट में वर्ल्ड बैडमिंटन फेडरेशन जो है उसकी रैंकिंग के अनुसार ये वर्ल्ड नंबर वन रैंक पर आ गए हैं। कौन कौन, सात्विक साईराज रैंकी रेड्डी और चिराग शेट्टी। तो ये हैं हमारे कौन, स्टार शटलर्स भारत के। अब कुछ हमारे पास में विविध फैक्ट्स हैं जिनको हम देख लेते हैं, विविध जानकारियां हैं।
सबसे पहला है वर्ल्ड्स एड्स वैक्सीन डे। तो हर साल 18 मई को वर्ल्ड्स एड्स वैक्सीन डे मनाया जाता है। आगे बढ़ने से पहले आप लोग मुझे कमेंट करके एड्स का फुल फॉर्म बताएंगे, ए I D S का, और इसको कॉज करने वाला जो वायरस है इसको हम बोलते हैं एच आई वी वायरस, है ना। तो एच आई वी का भी आप क्या करेंगे, हमको फुल फॉर्म बताएंगे, उसके बाद में हम आगे बढ़ेंगे। तब तक हम वापस आते हैं। 18 मई आ, को हर साल हम क्या करते हैं, वर्ल्ड्स एड्स वैक्सीन डे मनाते हैं। ये वर्ल्ड्स एड्स डे नहीं है, ये वर्ल्ड एड्स वैक्सीन डे है, क्योंकि आज तक एड्स का कोई वैक्सीन निजात नहीं किया जा पाया है। इसलिए हम इस दिन को क्या करते हैं, मार्क करते हैं, ताकि हम अवेयरनेस ये फैला सकें दुनिया में कि हमको क्या चाहिए। There is an urgent need for AIDS and HIV vaccine. ठीक है, तो एड्स का फुल फॉर्म और एचआईवी का फुल फॉर्म आप लोग बताएंगे। एड्स वैक्सीन डे किस दिन मनाया जाता है? हर साल 18 मई को। आगे चलते हैं, ब्लूमबर्ग की क्या आ गई है, बिलियनियर इंडेक्स आ गया है 2024 का, मतलब दुनिया के सबसे अमीर व्यक्तियों की सूची है ये। 500 दुनिया के सबसे अमीर व्यक्तियों की सूची होती है। कौन? ब्लूमबर्ग द्वारा रिलीज किया जाने वाला अरबपति सूचकांक। इसमें इस बार जेफ बेजोस और एलॉन मस्क सेकंड और थर्ड नंबर पर हैं। जो दुनिया के सबसे रिचेस्ट पर्सन है वो है बर्नार्ड आर्नोल्ट। ठीक है, तो सबसे आपसे ये पूछा जाएगा 1 2 3 रैंक को जमाने के लिए, तो सबसे पहले पर कौन है? बर्नार्ड अर्नोल्ट, दूसरे हैं जेफ बेजोस और तीसरे हैं एलॉन मस्क। भारत से हमारे कौन कौन है ये भी देख लेते हैं। गौतम अडानी भारत के सबसे अ, अमीर व्यक्ति हो गए हैं और ये कौन से नंबर पर आ गए हैं? 10वें रैंक पर है भारत में, पूरी दुनिया में। और पूरी दुनिया में जो सेकंड आपका, मतलब भारत के दूसरे सबसे रईस आदमी जो वर्ल्ड रैंकिंग, ब्लूमबर्ग की वर्ल्ड रैंकिंग में आपका अ, हिस्सा है, वो है मुकेश अंबानी, और ये हो गए हैं आपकी दुनिया के ट्वेल्थ रिचेस्ट पर्सन या फिर इंडिया के सेकंड मोस्ट रिचेस्ट पर्सन। और ये जो इंडेक्स है ये है आपका टॉप 500 रिचेस्ट पीपल का क्या है आपका एक रैंकिंग है या फिर इंडेक्स है। चलिए आगे चलते हैं। अगला है हमारे पास में, ये हम पढ़ चुके हैं, acting president of Iran. Iran में मोहम्मद मुखबिर को क्या बना दिया गया है? एक्टिंग प्रेसिडेंट बना दिया गया है, जब वहां के प्रेसिडेंट रईसी की क्या हो गई है, मृत्यु हो गई है, उसके बाद से हमने पहले देखा है। अब ये हमारे लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आगामी एक वर्षों तक कंटिन्यूअसली आपके सभी एग्जाम्स में आपसे पूछा जाएगा। ये है आपका world to travel and tourism index या फिर विश्व यात्रा एवं पर्यटन सूचकांक 2024। रिलीज करने वाली संस्थान कौन सी है? इसे रिलीज करने वाली संस्थान जो है वो है वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम या फिर विश्व आर्थिक मंच कहलाता है ये, वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम है ये क्या, जो इस डेटा को रिलीज करती है, World Travel and Tourism Index, और इसका 2024 का संस्करण आप सभी के सामने में आ गया है। पहले जो है इस नंबर पर यह है अमेरिका, दूसरे पर है स्पेन और तीसरे पर है जापान। भारत इसमें उनचालीसवें नंबर पर है, थर्टी नाइन्थ रैंक पर। और ये जो इंडेक्स होता है ये एक से लेकर सात के पैमाने पर इसको क्या किया जाता है, आंका जाता है। सूचकांक एक से सात के पैमाने पर अंकों के आधार पर तैयार किया जाता है, जहां एक सबसे खराब और सात सबसे अच्छा माना जाता है। मतलब जिसको जितना ज्यादा नंबर मिलेंगे, जितने ज्यादा पॉइंट्स मिलेंगे, वो उतना ज्यादा अच्छा प्रदर्शन कर रहा होगा किसमें, पर्यटन की दृष्टि से। तो सबसे पहले रैंक पर कौन है, अमेरिका, दूसरे नंबर पर है जापान, सॉरी स्पेन, और तीसरे नंबर पर है जापान। भारत की जो स्थिति है वो कौन से रैंक पर है, भारत थर्टी नाइन्थ रैंक पर है। और इसे कितने पॉइंट्स मिले हैं आउट ऑफ सेवन, फोर पॉइंट टू फाइव इसमें स्थान मिला है। इसके बाद में एक वाइल्ड आपका इंफॉर्मेशन है जो आपके एग्जाम में शायद काम आ सकता है, क्योंकि ये हाल फिलहाल का न्यूज है, इसलिए आगामी एक दो महीनों तक ये आपके लिए रेलेवेंट रहेगा, उसके बाद में ये रेलेवेंट नहीं रह जाएगा। वियतनाम के नए प्रेसिडेंट नियुक्त किए गए हैं कौन, टू लैम। बस आपको इतना ही इसमें रटना है, टू लैम कौन है, तो वियतनाम के नए राष्ट्रपति हैं। और finally first time in India Land Rover जो आपकी कंपनी है जैगुआर लैंड रोवर, जिसे पिछले कुछ सालों पहले टाटा मोटर्स ने खरीद लिया था, रतन टाटा के स्वामित्व वाली जो कंपनी है टाटा मोटर्स, ये जो जैगुआर लैंड रोवर है अब ये उनके स्वामित्व में आ गया है। और स्वामित्व में आने के बाद ये पहली बार होगा जो जैगुआर लैंड रोवर की जो फ्लैगशिप आपकी क्या है गाड़ियां हैं, यानी कि Range Rover, Range Rover Sports, ये आज तक पूरी दुनिया में सिर्फ एक जगह मैन्युफैक्चर की जाती थी, जो है आपका हुलीसुल, आपका इंग्लैंड में। इंग्लैंड में एक सॉलीहुल, सॉरी माफ कीजिएगा, सॉलीहुल नामक जगह है आपका इंग्लैंड में, सिर्फ एकमात्र ऐसी जगह है जहां पर लैंड रोवर की कंपनी की कौन सी कार्स, रेंज रोवर और रेंज रोवर स्पोर्ट्स बनाई जाती थी। इंग्लैंड के इस सॉलीहुल के बाद में पहली बार पूरी दुनिया में कहीं और पे ये कार्स बनने जा रही हैं, और वो बनने जा रही हैं कहाँ, हमारे भारत में। ठीक है, तो ये हमारे लिए एक स्पेशल फैक्ट होता है। और यहाँ पर हमारा खत्म होता है आज का सेशन, जिसमें हमने मई महीने के तीसरे हफ्ते में होने वाली सभी प्रमुख घटनाओं जो राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय हैं उनको हमने क्या किया है, डील किया है। कल यानी कि थर्सडे को हम इसी वीडियो के आधार पर आपके सामने लेकर के आएंगे क्या, एमसीक्यू। तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा और अपने current affairs और अपने सिविल सर्विसेज की जर्नी में एक्सेल कीजिए। Thank you.
अगर आप चाहते हैं अपने कैरियर को एक नई दिशा देना और सुनहरे भविष्य को साकार करना, तो जुड़िए कंपटीशन Community के साथ। आज ही हमारे वेबसाइट के कैरियर पेज पर विजिट करें अथवा डिस्क्रिप्शन बॉक्स पर दिए गए लिंक पर क्लिक करें। हमेशा आपके साथ टीम COCO.